Hello dear student, uh, welcome to your channel SWAMI VIVEKANANDA TECHNO TUTORIAL and myself Doctor Rahul Kumar. Uh, तो सो बच्चों, जैसा कि मैंने बात कर रहा हूँ class 10th physics. So class 10th physics में लास्ट क्लासेस बच्चों, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था Fleming left hand rule, right hand rule और फिर एसी क्या होती है, अल्टरनेटिंग करंट, डायरेक्ट करंट, ये सब के सारे कॉन्सेप्ट को मैं जो है कि आप लोगों को वन बाय वन करके सारे लेक्चर में आप लोगों को बता चुका हूँ। और यदि कोई ऐसा न्यू बच्चे हो, जो न्यू स्टूडेंट हो, यदि आप लोग नहीं देखे हो अभी तक या फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और सारे वीडियो देखना, जो प्लेलिस्ट बना करके प्लेलिस्ट में आप लोग चेक कीजिए, प्लेलिस्ट में आप लोग को सारी वीडियो मिल जाएगी और आप serially one by one video को देखना शुरू कीजिए, सारी लेक्चर समझ में आएगी। आज जो हम लोग की क्लास होने वाली है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। जैसा कि हम लोग बात बोलेंगे DC generator, AC generator, means generator का बात करेंगे। क्या जनरेटर? तो डियर स्टूडेंट, आप लोग हमेशा सुनते होंगे कि जनरेटर, जैसे कि मैंने लास्ट क्लासेस जो हुई थी, एक क्लास लास्ट जो मोटर के बारे में आप लोगों को बताया गया था कि मोटर का वर्किंग प्रिंसिपल और कंस्ट्रक्शन। सो आज हम लोग जनरेटर के बारे में बात करने वाले हैं कि what is generator, उसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, कंस्ट्रक्शंस क्या होती है। तो जनरेटर का जैसे ही डियर स्टूडेंट हम लोग बात करते हैं तो आप लोगों के दिमाग में ये समझ में आता है कि जनरेटर का मतलब, जैसे कि हम लोग बात करते हैं तो देखना हम लोग जो हमेशा देखते हैं, जैसे कि आप लोग भी जानते होंगे कि जनरेटर, तो ये बस दिमाग में आप लोगों का ये चीज़ आता है कि ये जनरेटर है, हमेशा बोलते होंगे। देखना ना, जैसे बड़े बड़े मैरिज सेरेमनी या कहीं भी होता है ना कि इलेक्ट्रिक सप्लाई के लिए हम लोग को क्या चाहिए, जनरेटर चाहिए। मतलब इससे क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है, होता है कि नहीं। तो जनरेटर में क्या है, ये इसमें क्या ऐसा पार्ट है जो हम लोगों का इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट कर रही है, तो ये सब के चीज़ के बारे में आप लोगों को क्लियर बताने वाला हूँ। तो जैसा कि आप लोग ये कंप्लीट पार्ट को देख रहे हैं, तो ये कंप्लीट पार्ट जनरेटर नहीं होती है। जनरेटर जो देख रहे हैं ये जो पार्ट है, मतलब सिंपल बोलेंगे, ये देखिए, ये इस पार्ट को हम लोग जनरेटर कहते हैं। और सिंपली यदि इसका बात करेंगे तो ये तो AC generator है और नॉर्मल लैंग्वेज में हम लोग इसको अल्टरनेटर कहते हैं। क्या कहते हैं, अल्टरनेटर। अब यहाँ पर क्या होता है डियर स्टूडेंट, सिंपली हम लोग का ये जो इंजन देख रहे हो ना, इस जो मशीन, इसका काम होता है प्राइम मूवर, मतलब इसको रोटेट कराना। इसके अंदर में जो कॉयल है उसको घुमाने का काम होता है ये जनरेटर, मतलब ये जो मशीन है। अब आप जो है यहाँ पर इस मशीन को हटा करके विंड मिल लगा दीजिए, जैसे देखते हैं ना पवन चक्की से बिजली पैदा हो रही है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन हो रही है। सो यहाँ पर जो होती है इसका शाफ्ट में आप लोग लगा दिए विंड मिल तो घूम जाएँगी।
या हम लोग यदि बात करते हैं हाइड्रो पावर प्लांट, देखे होंगे ना कभी डैम वूम में जाते होंगे तो सुनते होंगे ना कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है, यहाँ से बिजली पैदा होती है। तो कभी गौर किए कि बिजली पैदा कैसे होती है? तो वहाँ पर भी लगा रहता है क्या, जनरेटर, AC generator. और उस पानी से जो फ्लो का पानी, जो पानी का जो फ्लो होता है उससे हम लोग यहाँ पर जो होता है कॉयल को रोटेट करते हैं, इसके अंदर में जो है इसको हम लोग रोटेट करते हैं। तो हर बार हम लोग का काम रहता है इसको रोटेट करना। तो हम लोगों का क्या है, नॉर्मल जब हम लोग जनरेटर देखते हैं तो एक्चुअली हम लोग तो हवा पानी से तो नहीं घुमा सकते हैं, तो ये एक इंजन जिसको डीजल इंजन से घुमाते हैं। तो यही तो बात है कि हम लोग को मेन कॉन्सेप्ट क्या है, इस जनरेटर के बारे में समझना है। तो इस जनरेटर के बारे में तो ये देख रहे हो एक मशीन है, लेकिन कभी सोचे हो कि इसके अंदर में क्या है, इसके अंदर में डियर स्टूडेंट क्या क्या पार्ट हो सकती है। तो आज आप लोगों को क्लियर बताने वाला हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें ये एक आप लोगों का सिंपल जो ब्लॉक डायग्राम, सर्किट डायग्राम बोल सकते हैं इसको, सिंपल सा जो है एक जनरेटर के बारे में यहाँ पर इस टाइप का सर्किट के बारे में आप लोगों को आज क्लियर बताने वाला हूँ। तो जैसा कि Electric Generator, तो जनरेटर का मतलब क्या समझते हैं, जनरेटर का मतलब क्या समझते हैं? तो जनरेटर में हम लोगों ने अभी क्या देखा कि मैकेनिकल एनर्जी देते हैं हम लोग, उसको मैकेनिकल एनर्जी देंगे और वो मैकेनिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। मीन्स क्या, generator is a device which convert mechanical energy into electrical energy. Motor के केस में क्या था, उल्टा था, हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी देते थे और मैकेनिकल एनर्जी मिलता था। जैसे फैन है ना, हम लोग स्विच ऑन किए, फैन घूमने लगा, मतलब क्या हुआ वहां पर, electrical energy is converted to mechanical energy. But in the case of generator just opposite, mechanical energy is converted into electrical energy. ठीक है, जनरेटर जैसे हम लोग बात करेंगे दो टाइप्स में होता है कि AC generator जिसको अल्टरनेटिंग करंट जनरेटर कहते हैं और DC generator जिसको डायरेक्ट करंट जनरेटर कहते हैं। मैं इसीलिए आप लोग को बता रहा था कि लास्ट क्लासेस में एसी और DC का कॉन्सेप्ट पढ़ाया, क्योंकि यदि आप लोग एसी और DC के बारे में नहीं समझेंगे तो अभी जो है कि क्लासेस समझ में नहीं आएगी। तो इसीलिए एसी के बारे में और DC के बारे में देखिएगा मेरे लास्ट लेक्चर में मैंने क्लियर एक लेक्चर ही बनाया हूँ एसी और DC के लिए। तो आते हैं हम लोग फर्स्ट वन में, और AC generator जिसको हम लोग अल्टरनेटिंग करंट जनरेटर कहते हैं। सो डियर स्टूडेंट, यदि आप लोग को पता होगा Faraday's law of electromagnetic induction, Faraday's law of electromagnetic induction, मैंने आप लोगों को ये जो क्लासेस जो इसकी भी लेक्चर है अवेलेबल। सो फैराडेज के अकॉर्डिंग क्या था आप लोगों को पता होना चाहिए। फैराडेज के अकॉर्डिंग क्या था, जिसका जो प्रिंसिपल है AC generator का is the based on electromagnetic induction. AC generator का यदि कोई पूछे कि what is the principle of working of AC generator, तो simply you can say that कि sir this is the Faraday's law of electromagnetic induction. Faraday's law of electromagnetic induction is the basic operating principle of generator.
So what is the Faraday's law? So Faraday's ने क्या कहा था बच्चों, आप लोगों को पता होना चाहिए कि हम लोगों का देख सकते हो, यदि कोई कॉयल है, ध्यान से देखिएगा, यदि कोई कॉयल है और यदि हम लोग मैग्नेट को मूव कराते हैं तो हम लोग का मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस में क्या होता है, चेंजेस होती है। So rate of change of magnetic lines of forces जो होती है, रेट ऑफ चेंज, जिसके कारण इस कॉयल में एक करंट इंड्यूस्ड होती है, करंट इंड्यूस्ड और ईएमएफ इंड्यूस्ड, वोल्टेज इंड्यूस्ड होती है। या तो इस आप मैग्नेट को मूव कराइए या तो आप इस कॉयल को मूव कराइए, मतलब दोनों के केस में हम लोग का मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फील्ड जो होगी वह चेंज होगी। सो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का चेंज होने से ही according to Faraday's law of electromagnetic induction what will happen? Induced EMF will be produced, current will be produced. देखना मैंने लास्ट क्लासेस में आपको बताया था। So when the number of magnetic lines of forces through a closed loop changes, induced EMF and induced current produced in the loop. तो ये बेसिक जो प्रिंसिपल यदि पूछा जाए कि what is the principle of generator, तो कभी कंफ्यूजन नहीं कीजिएगा आप लोग, सिंपली समझिएगा Faraday's law of electromagnetic induction बस। और Faraday's law of electromagnetic induction मतलब बस changing magnetic lines of forces, changing magnetic lines of forces, then EMF will be induced. So ये बेसिक प्रिंसिपल के बारे में हम लोग अभी जाने कि AC generator में क्या होता है। अब आते हैं इसका जो है कंस्ट्रक्शंस पार्ट में। यदि हम लोग कंस्ट्रक्शंस का बात करेंगे तो देख सकते हो ये क्या देख रहे हैं हम लोग, सिंपल इसको हम लोग बोलते हैं फील्ड मैग्नेट। एक मैग्नेट, फील्ड मैग्नेट का बात करेंगे, नॉर्थ पोल साउथ पोल, इसके बारे में आप लोगों को कोई डाउट इसमें नहीं होना चाहिए अभी तक। ओके, फिर हम लोग जब बात करते देख सकते हैं ये आर्मेचर कॉयल, ये देख रहे हो ना, ये एक आर्मेचर जो कॉयल इसको बात करते हैं हम लोग, जिसमें नंबर ऑफ टर्न्स वायर जो होकर होता है लपेटा हुआ रहता है वो होता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, आर्मेचर। क्या कहते हैं, आर्मेचर। आप देख रहे हैं स्लिप रिंग, देखिए ये जो कॉयल है डियर स्टूडेंट, आप देख सकते हैं एक कॉयल के दो इंड है, तो एक इंड देखिए जो है कि एक स्लिप रिंग मान लेते हैं कि इस स्लिप रिंग से कनेक्ट है, ये वाला देख, देखिए ध्यान से, ये जो है दो कॉयल है, ये, ये देखिए ध्यान से, इसका ये वाला टर्मिनल कहाँ पर है, यहाँ पर कनेक्ट है, और दूसरा वाला टर्मिनल ये दूसरे स्लिप रिंग से कनेक्ट है। स्लिप रिंग देखिए यहाँ पर कहीं पर कटिंग नहीं है, ये पूरा रिंग है, ये पूरे रिंग है, पूरा ही रिंग है, यहाँ पर कहीं कटिंग नहीं है, जैसे डीसी मोटर का बात किए थे, यहाँ पर कहीं पर भी आपका कटिंग नहीं है, पूरा रिंग है, ठीक है। अब यहाँ से देखिए हम लोग जो है अटैच कर देते हैं, तो डायरेक्टली अटैच नहीं कर सकते हैं, उसके लिए ब्रशेस होती है या स्लाइडिंग कंटेक्ट होती है, उसके लिए ब्रशेस होती है या स्लाइडिंग कंटेक्ट होती है। तो ब्रशेस एक्चुअली क्या है आप लोग को पता होना चाहिए, ग्रेफाइट की बनी होती है जिसको कार्बन कहते हैं। कार्बन क्यों यूज करते हैं, carbon you know that self lubricating property and good conductor of electricity, this is the behaviour of graphite, that is the carbon. Okay, सो ये हम लोग का बेसिक जो है इंपॉर्टेंट पार्ट है जनरेटर का। सो, मैं देख लिया आपने, मैग्नेट है, ये आर्मेचर एक कॉयल है और आर्मेचर का देख सकते हैं स्लिप रिंग के थ्रू से कनेक्टेड है, स्लिप रिंग के थ्रू से। अब हम लोगों को क्या करना पड़ता है ना, इस देखिए इस कॉयल को हम लोग को घुमाना रहता है। देखिए इसको मान लेते हैं कि इस टाइप से घुमाना पड़ेगा। अब उस घुमाने के लिए, उसको रोटेशन के लिए हम लोग कुछ भी यूज कर सकते हैं, या आप डीजल इंजन यूज कीजिए, या विंड मिल यूज कीजिए, या थर्मल पावर में स्टीम यूज कीजिए, या आप जो है वाटर यूज कीजिए, वाटर का फ्लो यूज कीजिए। हम लोगों का मेन काम रहेगा इस कॉयल को घुमाना। अब जब ये कॉयल घूमने लगेगा तो यहाँ पर क्या है, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस है, north pole to south pole क्या होती है, मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस। तो हम लोग अभी समझिए तो कंस्ट्रक्शन हो गया डियर स्टूडेंट। हम लोग आते हैं इसका वर्किंग प्रिंसिपल में कि ये अब कैसे काम करेगी और ईएमएफ कैसे इंड्यूस्ड होगा। और ये जो AC generator का बात करते हैं, AC generator, सो एसी का मतलब आप लोग को पता होना चाहिए, अल्टरनेटिंग मीन्स क्या होता है, पीरियोडिकली जो अपना डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड चेंज करता है एवरी हाफ साइकिल। तो समझते हैं हम, देख सकते हैं working principle, working principles of AC generator. तो आइए आप लोग जो इसका क्लियर डिस्कशन कर लेते हैं अभी। तो जैसा कि मैंने कहा कि दो हम लोग का ये फील्ड मैग्नेट है, देख सकते हैं आप लोग इसको डिटेल एकदम, जैसे नॉर्थ पोल और साउथ पोल है। तो आप लोग को पता है कि नॉर्थ टू साउथ हम लोग का मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस क्या होती है, नॉर्थ टू साउथ होती है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, नॉर्थ टू साउथ होती है, ठीक है। अब इसके अंदर में हम लोगों ने क्या किया, देख सकते हैं ये कॉयल है एक बच्चों, ठीक है, ये कॉयल है, ये देखिए कॉयल है, बात समझ में आ रही होगी। ये आप लोग की कॉयल है जो हम लोग का आर्मेचर जिसका नाम दिए। देख रही है, देखिए इसको ध्यान से, कॉयल का जो एक एंड है ये देखिए, इसको ध्यान से देखिए आप लोग, ये एक हम लोगों ने स्लिप रिंग के थ्रू से और कार्बन ब्रशेस देख सकते हैं इसको, ये क्या है हम लोग का कार्बन ब्रशेस, कार्बन ब्रशेस के थ्रू से हम लोगों ने इस कॉयल को देखिए, इस एंड को हम लोगों ने इसके साथ में ज्वाइन किया हुआ है, ठीक है। अब ये तो घूमेगी ना, ये तो रोटेशन होगी, क्योंकि हम लोग तो इसको घुमाएंगे या कुछ भी यूज करके इसको तो घुमाना है। अब जब ये घूमना शुरू करेगी तभी आप लोग को बताता हूँ क्या होगा। अब देखिए इसका नेक्स्ट इन जो सेकंड इन जो है देखिए यहाँ से दूसरे स्लिप रिंग में कनेक्ट किया गया, दूसरे स्लिप रिंग में, ठीक है। अब फिर इसको कार्बन ब्रशेस के थ्रू से यहाँ पर हम लोगों ने कनेक्ट कर दिया है। डायरेक्ट तो कनेक्ट कर नहीं सकते क्योंकि घूम रही है ना, तो ये डायरेक्ट नहीं कनेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ से हम लोग जब घूमेगी तो यहाँ पर ईएमएफ will be induced. तो कैसे कैसे ईएमएफ, तो हम लोग बताया अभी कि whenever there is change in the magnetic lines of forces then rate of change of flux, that is rate of change of magnetic lines of forces, EMF will be induced according to Faraday's law of electromagnetic induction. ये कॉइल घूमना शुरू करेगी, ये कॉइल घूमेगी। अब जब घूमेगी तो ये मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्सेस को क्या करेगी, चेंज होना शुरू होगा। जितना ज्यादा घूमना शुरू होगा उतना ज्यादा ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा। अब बात आती है कि जो ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा इसका डायरेक्शंस को कैसे पता करें, इसका करंट का डायरेक्शंस को कैसे पता करें। तो आप लोगों को पता होगा right hand rule, Fleming's right hand rule, Fleming's right hand rule मैंने बताया था आप लोगों को ये फ्लेमिंग राइट हैंड रूल्स के बारे में स्टूडेंट। जैसा कि क्या था इसमें, हम लोग राइट हैंड को म्यूचुअली परपेंडिकुलर थंब को, ओके, फोर फिंगर को और सेंट्रल फिंगर को म्यूचुअली परपेंडिकुलर ईच अदर हम लोग रखते हैं। Okay, so then this thumb will represent the motion, the means force, means force. F I, हम सिंपल बताए थे तुम लोग को एफ बी आई याद करने के लिए, F B I, F sorry thumb represent force, B represent this four finger represent magnetic field and this central finger represent current. So हम लोग कैसे किसको निकालते हैं, तो देखिए यहां पर जो है कि हम लोग का मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स है, ध्यान से देखिएगा डियर स्टूडेंट, ध्यान से देखिएगा कि हम लोगों का ये जो फोर फिंगर को हमेशा फोर नहीं कि थंब से ही, जो थंब जिस मोशन में हम लोग हमेशा क्या करते हैं स्टूडेंट कि जो यहां पर जो बात कर रहे हैं बच्चों की, ये जो मैग्नेटिक लाइंस की फोर्सेस की तरफ हम लोग जो है ये फोर फिंगर को पॉइंट करेंगे। ओके, और थंब जो बताएगी मोशन के लिए, तो देखिए हम लोग जो कॉइल घूम रही है इस डायरेक्शन में, तो मोशन हम लोग का यदि अपवर्ड होती है डियर स्टूडेंट, जैसे कि देखिए ध्यान से, मोशन यदि हम लोग का अपवर्ड होगी तो हम लोग का देखो एक्चुअली हम लोग घुमा नहीं पा रहे हाथ को सही से, घुमा नहीं पा रहे हैं, क्योंकि जैसे मोशन यदि हम लोग का इस डायरेक्शन में अपवर्ड होगी तो करंट का डायरेक्शन देखिए इधर से ध्यान से देखिएगा, हम लोग के करंट की डायरेक्शन जो होगी ये इस टाइप से करंट की डायरेक्शन हो रही है, ठीक है। तो जब इधर करंट की डायरेक्शन, तो उल्टा होने पर करंट की डायरेक्शन किधर होगी, इस डायरेक्शन में करंट जाएगी। ध्यान से समझिएगा, करंट की डायरेक्शन इस डायरेक्शन में जाएगी। तो हम लोग कॉइल रोटेट कर रही है और करंट हम लोग का देख रहे हैं ये आ रही है। तो हम लोग का देखो ये क्या है, पी है, ये बात कर रहे हैं क्यू है, ये आप लोगों का आर है कॉइल का और ये एस। सो पी क्यू में जो करंट है देख सकते हैं, पी क्यू का करंट डायरेक्शन इधर, आर एस का डायरेक्शन इधर। तो एक हाफ साइकिल जब जो कॉइल एक बार घूम जाएगी, अब कॉइल जब एक बार घूम जाएगी तो देखिए यहां पर स्लिप रिंग लगी हुई है, यहां पर स्लिप रिंग लगी हुई है, ये ब्रशेस को देखिए स्लिप रिंग लगी हुई है। ये तब क्या होगा ध्यान से देखिएगा। अभी हम लोग आते हैं नेक्स्ट में, जब एक रोटेशन कंप्लीट हो गई, एक रोटेशन कंप्लीट मतलब पीक्यू देखिए इधर आ, इधर इस साइड में पीक्यू आ गई है, ध्यान से देखिएगा, है ना, और आर जो है उस साइड चल गया, मतलब घूम के कॉइल उधर हो गई है। अब क्या होगा, एक रोटेशन तो हम लोग को हो गया कि हम लोग का जो मिला है, मान बात के बात ऐसे देखिए ध्यान से समझिएगा, ये देखिए एक रोटेशन हम लोगों का ऐसा हो गया, ठीक है, इसी में हम लोगों का ये हम लोग का एसी सप्लाई जो है कैसे हम लोग का मिलेगा अभी ध्यान से समझिए। जब ये एक रोटेशन हो गई है, फिर हम लोग राइट हैंड थंब रूल लगाएंगे, sorry right hand Fleming right hand rule लगाएंगे, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल। तो फिर यदि हम लोग का देखिए रोटेशन इधर ही हो रही है तो करंट का डायरेक्शन इधर ही जाएगी और इसका करंट का डायरेक्शन इधर जाएगी। लेकिन अब ध्यान से समझिएगा, अब ये पीक्यू कॉइल को ध्यान से देखिए, इस पीक्यू में पहले करंट किधर थी, ध्यान से देखिए, करंट ऊपर की तरफ थी, ठीक है, मतलब हम लोग देख रहे थे पीक्यू इधर थी, ठीक है, करंट। अब इसमें देखिए डाउनवर्ड आ गई है, तो एवरी हाफ साइकिल में, एवरी हाफ साइकिल में करंट का डायरेक्शन अपोजिट हो जा रहा है, उस कॉइल में करंट का डायरेक्शन अपोजिट हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर स्लिप रिंग लगा हुआ है, क्योंकि ये जैसे घूम रहे, देखिए पहले का पोजीशन देखिए इस साइड में देखिए ध्यान से, यहाँ पर थी, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ब्रशेस जैसा के तैसा ही रखा हुआ है। ये तो ब्रश अपना जगह नहीं चेंज कर रहा है और ना ही देखिए ये जो पोजीशन है, लेकिन ये घूम जा रही है। तो घूम जा रही है तो इसका मतलब क्या समझ रहे हैं कि करंट जो है इस डायरेक्शन में ऐसा था तो नेक्स्ट डायरेक्शन में अपोजिट हो जा रहा है, मतलब पॉजिटिव हो रहा है और दूसरे डायरेक्शन में नेगेटिव हो जा रही है। ध्यान से समझिएगा, करंट का डायरेक्शन चेंज हो जा रहा है एवरी हाफ साइकिल में। तो ये ऐसा घूमते रहेगी तो हम लोगों को इस टाइप का वेवफॉर्म मिलेगा जिसको हम लोग AC कहते हैं। क्या कहते हैं? अल्टरनेटिंग करंट कहते हैं। So working of AC generator में आप समझ रहे हैं कि स्लिप रिंग का इंपॉर्टेंस है। यहाँ पर स्लिप रिंग का जो क्या कर रहा है ना, ये स्लिप रिंग सिंपली यहाँ पर स्लिप रिंग कोई कुछ भी कन्वर्ट नहीं हो रहा है। यहाँ पर यहाँ जो नेचुरल करंट आ रहा है, जो डायरेक्शन हो रहा है, उसी को ही कर रही है। मतलब जब रोटेशन हो रहा है तो अपोजिट डायरेक्शन ऑफ करंट चल जा रहा है, तो वो उस अपोजिट को जैसा तैसा ही रख रहा है। ऐसा नहीं है कि इसको इन्वर्ट कर रहा है, क्योंकि ये कंप्लीट देख रहे हैं, ये पूरा स्लिप रिंग है, यहाँ पर कहीं कटिंग नहीं है कि एवरी हाफ साइकिल में करंट का डायरेक्शन को सेम रखे। लेकिन जब हम लोग DC का बात करेंगे तो यही एक इंपॉर्टेंट पार्ट होगी, अभी यही एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो देखिए ध्यान से समझिए, AC generator का बेसिक समझ में आप लोगों को आ गया होगा, इसमें कोई डाउट नहीं होगा डियर स्टूडेंट। सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, आप लोगों को Fleming's right hand रूल लगाना है तो हम लोग देखेंगे कि करंट जब कॉइल एक बार घूमेगा फिर दूसरा बार घूम रहा है, करंट का डायरेक्शन ऑटोमेटिक चेंज हो जा रही है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों को अल्टरनेटिंग करंट मिल जाएगी। So that's why this generator is called AC generator, ठीक है, AC generator. सो ओके, अब हम लोग नेक्स्ट पे आते हैं डियर स्टूडेंट, नेक्स्ट पे। So okay dear student, DC generator को हम लोग समझते हैं, DC generator. सो AC को हम लोग समझ ले, DC में क्या है। तो DC generator में जैसे कि बात करते हैं कि डायरेक्ट करंट जनरेटर, मतलब डायरेक्ट करंट। सो डायरेक्ट के बारे में आप लोगों को बताए थे, पूरा क्लियर डिस्कशन हो चुकी है डायरेक्ट क्या होती है, मतलब जो एक ही डायरेक्शन में हो, ठीक है, जिसका कोई अल्टरनेटिंग नेचर नहीं हो, पीरियोडिकली चेंज नहीं करे। तो कंस्ट्रक्शन पार्ट का बात करते हैं तो सेम एज वेल एज जो हम लोग का सेम ही है, जो AC generator का बात हम लोग की है। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट एक जो पार्ट है आपको बताने जा रहा हूं, पर फील्ड मैग्नेट में कोई प्रॉब्लम नहीं, आर्मेचर में भी कोई नहीं, सेम चीज है, हम लोग एक कॉइल रहेगी यहाँ पर भी, ठीक है। यहाँ पर स्लिप रिंग, लेकिन बेसिकली यहाँ पर स्लिप रिंग का बात नहीं करेंगे, ये एक्चुअली क्या है, यहाँ पर स्प्लिट रिंग है, ध्यान देना होगा। ये क्या होती है बेसिकली स्प्लिट रिंग, मतलब यहाँ पर जो रिंग है वो स्लिप नहीं है, वो रिंग नहीं है। यहाँ पर, यहाँ पर जो रिंग है वो क्या है, दो हाफ सर्कल्स का रिंग है, आप ध्यान से देख सकते हैं, ये इस टाइप, इसीलिए इसको स्प्लिट रिंग कहते हैं। देखिएगा ध्यान से, आप इसको देखिए ध्यान से, ये क्या है, दो हाफ रिंग है, ये पूरी तरह से एक रिंग नहीं है जैसा कि AC generator में था। यहां पर क्या है, स्प्लिट है, इस रिंग को क्या कर दिया गया है, स्प्लिट कर दिया है, इस रिंग में क्या है, स्प्लिट कर दिया गया। और बाद में जो हम लोग जानते हैं कि ब्रशेस, सिंपल जो ब्रशेस जो कनेक्टिंग रहती है जो हम लोग का, करंट को क्या कर रहा है, जो फ्लो कराने के लिए, ठीक है। तो जो बेसिक कंस्ट्रक्शन पार्ट है, सिर्फ वन इंपॉर्टेंट जो हम लोग का बात यहाँ पर आएगी जो कि है स्प्लिट रिंग, बस स्प्लिट रिंग। और बाद बाकी जो कंस्ट्रक्शन वो सिमिलर टू AC generator की तरह ही है। तो ठीक है, इसका हम लोग वर्किंग प्रिंसिपल को समझते हैं। तो वर्किंग प्रिंसिपल जैसे हम लोग बात करेंगे तो Faraday's law of Electromagnetic Induction पे ही सेम, सेम प्रिंसिपल पे ही भी, भी वर्क करेगी। मतलब जैसा कि हम लोग बात किए फैराडेज में क्या बात किए कि whenever there is change in magnetic lines of forces induced current will be produced. तो सेम कॉन्सेप्ट, सेम कॉन्सेप्ट जो वर्किंग प्रिंसिपल है सेम रहेगी। आते हैं इसका हम लोग जो बात करेंगे वर्किंग में क्या है, ध्यान से देखते हैं। यहीं पर हम लोग जो इंपॉर्टेंट है उसको हम लोग समझते हैं। तो देखिए जब हम लोग बात कर रहे हैं कि क्या है, ये एक मैग्नेट है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि यहाँ पर क्या था, north to south magnetic field lines, magnetic field lines, इसमें कोई डाउट नहीं है आप लोगों को। अब ये कॉइल क्या करेगी, रोटेट करेगी, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होगा, कट होना शुरू होगा। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होगा, कट होना शुरू करेगा। अब जब कट होना शुरू करेगा तो देख रहे हैं ना ये डायरेक्शन में फ्लो कर रही है, तो हम लोग राइट हैंड फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल लगाएंगे यहाँ पर भी, और इससे हम लोग का करंट देख सकते हैं कि इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में फ्लो कर रही है। लेकिन यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट पार्ट है डियर स्टूडेंट देख सकते हैं, ये इस चीज को ध्यान से देखिएगा आप, ये इस चीज को ये देखिएगा स्प्लिट रिंग, ये स्प्लिट रिंग का सबसे मेन कॉन्सेप्ट है। देखिएगा एक बार में जो वाइंडिंग है इसके साथ में कनेक्ट है और ये इसके साथ में कनेक्ट है, तो एवरी हाफ साइकिल में रोटेशन जब होगी तो ये जो होगा आपस में क्या होगा, ये चेंज होगी। क्या होगा, ये चेंज होगी, मतलब ये कॉइल इधर चल जाएगी, तब देखो क्या होगा तुम्हारा, मतलब करंट का डायरेक्शन को ये रिवर्स नहीं करेगा, करंट का डायरेक्शन को ये रिवर्स नहीं करेगी। तो डियर स्टूडेंट हम लोग जो देख रहे हैं ये मेन जो इंपॉर्टेंट पार्ट है ये स्प्लिट रिंग, जिसका हम लोग बात करें स्प्लिट रिंग, ये क्या हम लोगों ने अभी क्या बताया आपको इसके बारे में, split ring, split ring, split इसीलिए क्योंकि देखिए ये टुकड़ा है। तो अब देखिए ये जो देख रहे हैं आप लोग, जो ये पीक्यू देखिए, इस पीक्यू को ध्यान से देखिए आप लोग, पीक्यू को ये कहां पर लगा हुआ है, इस स्प्लिट रिंग में, ध्यान से देखिए। और ये दूसरा जो वाइंडिंग हम लोग देख रहे हैं, दूसरा जो कॉइल देख रहे हैं, ये कहां पर लगा हुआ है, दूसरे साइड में लगी हुई है। तो आप ध्यान दीजिएगा आप लोग, ये कार्बन ब्रशेस के थ्रू से देखिए, कार्बन ब्रशेस लगी हुई है, जो यहाँ पर बी वन है और ये आपका बी टू है। अब क्या कर रहे हैं हम लोग, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल के according, Fleming right hand rule से, तो हम लोग यहाँ पर क-, जो है कि फ्लेमिंग राइट हैंड रूल से हम लोग क्या निकालेंगे, करंट का डायरेक्शन। तो सिमिलरली करंट का डायरेक्शन इधर है और करंट का डायरेक्शन देख रहे हैं इस साइड में है ना। लेकिन अब यदि एक रोटेशन हो जाए और ये आर एस जो है इधर जाए और पी क्यू उधर चल जाए तो क्या होगा डियर स्टूडेंट इस केस में, क्योंकि उस केस में तो स्लिप रिंग लगी हुई थी, स्लिप रिंग, यहां पर स्प्लिट है, है ना। तो क्या होगा यहां पर, क्या होगा, क्या करंट का डायरेक्शन चेंज हो जाएगा कि करंट का डायरेक्शन वही रहेगा? तो आइए देखते हैं।
तो देखिए नेक्स्ट डायग्राम पे आते हैं। जब हम लोग का कॉइल एक हाफ रोटेट हो गया, मतलब ये एक बार घूम गई, अब हम लोग का जो है देखिए ध्यान से पी क्यू इधर आ गई है, है ना, और ये जो देख रहे हैं आर एस इधर आ गई है, है ना। तो हम लोग जो फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल से यदि फाइंड आउट करेंगे तो करंट का डायरेक्शन इधर ही रहेगी और इधर ही रहेगी, है ना। लेकिन क्या अब देखिए तो ये जो पी क्यू है डियर स्टूडेंट ध्यान से देखिएगा, ये जो पी क्यू है, अब इस पी क्यू को देखिए, हम लोगों का बात कर रहे हैं कि एक हाफ जब रोटेशन हुआ तो हम लोगों को ऐसा मिला, ठीक है ना, एक हाफ रोटेशन में। अब इस पी क्यू को देखिए, करंट का डायरेक्शन उधर था, था कि नहीं, देखिएगा ध्यान से। अब इस पी क्यू में आप सोचिएगा कि करंट का डायरेक्शन चेंज हो गया, तो क्या चेंज हुआ है? आप ध्यान से देखिए, यहां पर इस रिंग को देखिए, इस रिंग को यहां पर देखिए, अब ब्रशेस को देखिए बी टू, ब्रशेस को देखिए बी टू, मतलब इस वायर में, इस, इस वायर में जो करंट जा रही थी, आप ध्यान दीजिएगा, करंट इधर ही थी। इस वायर में देखिए करंट ऐसे ही जा रही थी ना, इसको देखिए यहां पर भी देखिए इस बी टू को, बी टू अपना ही जगह पे है, है ना। अब करंट का डायरेक्शन को देखिएगा, करंट का डायरेक्शन को, ये करंट का डायरेक्शन बी टू में ऐसा ही था और पहले बार बी टू में भी ऐसा ही था, है कि नहीं, ध्यान से देखिएगा, क्योंकि ये रिंग भी तो घूम करके यहां आ गई है ना। ये रिंग जो आर वन देखिए यहां पर आ गई है, ध्यान से देखिएगा, ये जो रिंग है आर वन, ये घूम करके कहां पर आ गई है, यहीं यहां पर आ गई है। तो करंट का डायरेक्शन ऐसे ही जा रहा था, देखिएगा बी टू में, तो करंट का डायरेक्शन देखिए बी टू में सेम जा रही है, सेम जा रही है कि नहीं जा रही है। अब यहाँ का यदि बात करेंगे, आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ से होते हुए करंट का डायरेक्शन हम लोग का ऐसे ही है और ये हमेशा ऐसा ही है। करंट का डायरेक्शन जो है यहाँ पर रिवर्स नहीं हो रही है, करंट का डायरेक्शन यहाँ पर रिवर्स नहीं हो रही है। क्यों नहीं हो रही है? क्योंकि ये स्प्लिट रिंग है, यहाँ पर जब रिवर्स होने का रहेगा तब ये तो चेंज हो जा रही है ना, ये कट जा रही है। और यही यदि पूरा रिंग रहे, यही यदि पूरा रिंग रहे आपका, तो इससे तो कोई मतलब ही नहीं है। जैसा कॉइल जाएगा वैसा तुम्हारा करंट जाएगा, जैसा करंट का रोटेशन हो जाएगा, क्योंकि ये यदि ज्वाइंट कर दे, ये पूरा यदि ज्वाइंट कर दे, ये इस टाइप से ज्वाइंट हो गया मान लेते हैं, देख रहे हैं ना, ये यदि इस टाइप से ज्वाइंट हो जाए, है ना। अब आपका आप, आप अपने सोचिए कि क्या होगा, करंट जैसा जाएगा तो यहाँ पर भी उल्टा हो जाएगा, यहाँ पर भी उल्टा हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा था कि हम लोगों का चेंज इसके कारण नहीं हो रहा, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं कट किया गया है, ठीक ना, कि तब ये एक बार रोटेशन करेगा, जैसा करंट का डायरेक्शन रहेगा वह हमेशा हम लोगों का ऐसा ही मिलेगा। तो डीसी का मतलब क्या समझते हैं हम लोग, कि जिसका पीरियोडिकली रिवर्स नहीं हो, वह सिर्फ एक सप्लाई हो। तो एक्चुअली ये पल्सेटिंग डीसी है, अब इसका कॉन्सेप्ट अलग है, लेकिन हम लोग का डीसी का मतलब समझते हैं ना कि सिंपल हम लोग क्या जानते हैं कि एक कांस्टेंट सप्लाई मिले, ठीक है, कांस्टेंट, तो ये वेरिएबल मिल सकता है, लेकिन हम लोग का डीसी ही है, क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव अल्टरनेटिंग तो नहीं है ना, ये अल्टरनेटिंग सप्लाई तो नहीं है, ये पॉजिटिव नेगेटिव नहीं है, हम लोग का सिर्फ एक ही मिल रही है, मतलब जो सिंपल इसको बोलेंगे क्या, डीसी होगा। तो डीसी के लिए हम लोग क्या समझ रहे हैं कि सिंपली अब एसी के केस में स्लिप रिंग और डीसी के केस में स्प्लिट रिंग।
अब बस थोड़ा सा आप लोग एक बार इसको वीडियो को आराम से देखिएगा, सारी चीज़ क्लियर हो जाएगी कि कहाँ पर क्या हो रहा है। बस यही का कॉन्सेप्ट है। ये घूम करके कॉइल इधर आएगी, घूम करके कॉइल इधर आएगी, लेकिन का देख सकते हैं ब्रशेस तो वही है, है ना। तो इस ब्रशेस में पहले भी करंट इसी डायरेक्शन में थी और अभी भी इसी डायरेक्शन में हो रही है, तो इसीलिए करंट का डायरेक्शन हम लोगों का चेंज नहीं हुआ, करंट का डायरेक्शन हम लोग का चेंज नहीं हो रहा डियर स्टूडेंट। तो आ, तो देखिए इस वीडियो को जैसे आप लोगों को जैसे मैंने बताने का कोशिश किया हूँ AC generator और DC generator, I hope that आप लोगों को पूरी तरह से समझ में आ गई होगी। और यदि कुछ भी कॉन्सेप्ट यदि आप लोग को ऐसा लग रहा है कि एसी डीसी का कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आया, सारे लेक्चर को आप वन बाय वन करके देखिए और देखने के बाद जो है कि आप लोगों को समझ में आना ही है, ठीक है। तो ठीक है, आशा करते हैं कि आप लोग को AC generator और DC generator का कॉन्सेप्ट आज के बाद से कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। So okay dear student, bye all of you, take care.